नमस्कार, आप देख रहे हैं National Dastak, मैं हूं NAVEEN KUMAR NANDAN। मैंने आपको कुछ देर पहले एक खबर बताई थी, खबर वो हरियाणा के नूह से आई थी, जहां पर किस तरीके से एक डीएसपी की क्रूरतम तरीके से हत्या कर दी गई, डंप पर चढ़ा दिया गया और उस डीएसपी की मौके पर ही मौत हो गई। पुलिस के तमाम अधिकारी वहां पर पहुंचे। मुख्यमंत्री ने ट्वीट किया कि जो भी आरोपी हैं बख्शा नहीं जाएगा, उन लोगों को सभी की गिरफ्तारियां तय की जाएंगी। हालांकि जानकारी मिल रही है अभी तक एक आरोपी को भी गिरफ्तार कर लिया गया है, उसे इनकाउंटर के दौरान गिरफ्तार किया। कुल कितने आरोपी हैं पुलिस अभी तक इस बात की जानकारी नहीं दे पाई है, लेकिन बीजेपी के ही सांसद बीजेपी के ही खिलाफ मुहिम छेड़ दिए हैं। जिस सांसद ने इस बार मुहिम छेड़ी है उनका नाम है वरुण गांधी। वरुण गांधी ने लिखा है कि खनन माफियाओं ने जिस क्रूरता से एक ईमानदार पुलिस अधिकारी की हत्या की है वो स्तब्ध कर देने वाली है। किसके संरक्षण ने खनन माफियाओं को ऐसा करने की हिम्मत दी? किसके संरक्षण से अरावली क्षेत्र में अवैध खनन माननीय रोक के बावजूद बदस्तूर जारी है? दोषियों को सजा कब? देखिए, मैंने पहले ही कहा था ना, यूपी की तर्ज पर ही हरियाणा में भी डबल इंजन की सरकार है, लेकिन अपराधियों के हौसले कितने बुलंद हैं आज की घटना से आप साफ समझ सकते हैं। पुलिस का एक अधिकारी, क्षेत्र अधिकारी जिसे हम बोलते हैं डीएसपी, उसकी हत्या किस तरीके से कर दी जाती है। गलती सिर्फ इतनी थी उस अधिकारी की, वो गया हुआ था जांच करने के लिए। जो डंपर आ रहा था, डीएसपी ने रोकने की कोशिश की, भैया तुम अपने कागज दिखा दो, तुम्हें पत्थर लाद कर कहां से ला रहे हो। लेकिन जो खनन माफिया हैं, जो ड्राइवर था, उसके हौसले इतने बुलंद थे कि उसने कागज ना दिखाना पड़े, इसके चलते उसने डंपर का कागज ना दिखाना पड़े, इससे बचने के लिए उसने डीएसपी के ऊपर ही अपनी गाड़ी चढ़ा दी और मौके पर ही दर्दनाक मौत डीएसपी की हो गई। वही हुआ जैसे हर एक मामले में होता है, पुलिस कहती है हम आरोपी गिरफ्तार करेंगे, कड़ी से कड़ी सजा देंगे। हरियाणा के जो मुख्यमंत्री हैं खट्टर, इन्होंने कहा कि उन लोगों के ऊपर कार्रवाई की जाएगी। लेकिन सोचिए, ये सिर्फ एक हत्या है या ये सिर्फ ये बता रही है हरियाणा में किस तरीके से गुंडई अपराध चरम सीमा पर है। जो सोशल मीडिया यूजर्स हैं वे लोग यही लिख रहे हैं ये जो हत्या की गई है, जिस तरीके से निर्मम हत्या की गई है, तो इसके पीछे किसी बड़े नेता का हाथ है। और ये जो अवैध खनन काम चल रहा है कोई आज से नहीं बल्कि बीते कई सालों से चल रहा था और पुलिस प्रशासन रोकने में पूरी तरीके से नाकाम थी। किस तरीके से एक अधिकारी की हत्या की जा रही है, क्या आप लोगों की राय है, हमें जरूर बताइएगा। लेकिन दूसरी खबर वही है कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी युवाओं को रोजगार देने जा रहे हैं, लेकिन युवा कह रहे हैं साहब आप तो हमको बेरोजगार बनाने पर तुले हुए हैं। हमारा बाप नौकरी करता रहेगा लेकिन बेटा रिटायर हो जाएगा। बेटे को 21 साल में नौकरी मिलेगी और बेटा 24 साल में रिटायर हो जाएगा। इसके बाद क्या करेगा? आपको पता है, तमाम बीजेपी के बड़े-बड़े नेताओं के बयान आए। उन्होंने कहा कि हमारे यहाँ सिक्योरिटी गार्ड लग जाना, उन्होंने कहा कि आकर हमारे यहाँ चपरासी का काम करना, उन लोगों ने कहा कि चिंता ना करो, हम नौकरी दे देंगे घर में सफाई कर्मचारी का। लेकिन एक ट्विटर यूजर अरविंद कुमार, इन्होंने लिखा, मैं दो बार एनडीए का एसएसबी इंटरव्यू दे चुका हूं। पहली बार भोपाल तो दूसरी बार बेंगलोर गया था, तीसरी बार इलाहाबाद में शामिल होना था, लेकिन किसी वजह से मैं उसमें शामिल नहीं हो पाया। उन दिनों इंटरव्यू शुरू होने के पहले अधिकारी यही पूछते थे, आपके परिवार में सेना से कोई अफसर है या नहीं है। सोचिए, सेना में कोई अफसर है या नहीं, अगर आपके घर में सेना में कोई अफसर होगा तभी आपको नौकरी मिलेगी। AGNIVEER को लेकर के भी जंग छिड़ी हुई है। तमाम विपक्षी जो नेता हैं, उसमें आपके चाहे राज्यसभा सांसद हों संजय सिंह या फिर बिहार के नेता हों तेजस्वी यादव, साफ-साफ उन लोगों ने ट्वीट किया है किस तरीके से जात पूछकर सेना में भर्ती दी जाएगी। सोचिए, हम कलयुग में जी रहे हैं साहब। अगर हमको देश की सेवा करनी है तो भी हमारे पास रेफरेंस होना चाहिए। अगर हम सवर्ण से आते हैं, हो सकता है शायद जल्दी नौकरी मिल जाए। अगर दलित से आते हैं, हो सकता है नौकरी ना मिले। इसी की वजह से सरकार पूछ रही है आप किस बिरादरी से आ रहे हैं। अपनी स्क्रीन पर जो अभी आप देख रहे हैं, तेजस्वी यादव ने इसे ट्वीट किया है और किस तरीके से उन्होंने बाकायदा घेरा किया है। जो AGNIVEER है, AGNIVEER का जब आप फॉर्म फिल करेंगे तो आपसे पूछा जाएगा आप अपना धर्म बताइए, आप अपनी जाति बताइए। लेकिन जो मैं जिक्र कर रहा था, ये जो अरविंद कुमार हैं, इनका भी यही साफ कहना था कि पूछा जा रहा है कि भैया आपके घर में कोई अधिकारी है या सेना में नहीं है। अगर नहीं है तो आप सेना में शामिल नहीं हो सकते। शायद अगर इनके घर में कोई अधिकारी होता, इनकी बड़ी पैरवी होती, इनकी नौकरी जरूर लग जाती। लोग सवाल कर रहे हैं सरकार से, लेकिन सरकार है कि जवाब देना नहीं चाहती, सरकार मौन धारण करके बैठी हुई है। आपकी क्या प्रतिक्रिया है? हमने दो बड़ी खबरें आज आपको बताई हैं। अपनी प्रतिक्रिया आप हमें जरूर दीजिएगा। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।